Apple iPhone 6 series 7 series और SE के यूजर्स को 65 डॉलर यानी 5000 रुपीस का कंपनसेशन देने वाला है। और आखिर Apple 5000 रुपीस का कंपनसेशन क्यों देने वाला है, इसका स्टोरी स्टार्ट होता है 2017 में, जब iPhone 6 series, 7 series और SE के यूजर्स को फील हुआ कि उनका फोन काफी स्लो हो गया है। फिर एक के बाद एक कंप्लेन आने के बाद Apple को फाइनली स्टेटमेंट देना पड़ा। Apple की तरफ से बताया गया कि ये iPhone का एक फीचर है जिससे बैटरी कैपेसिटी घट भी जाने पर फोन सही से फंक्शन करता रहेगा। पर तब तक लोगों को पता चल गया था कि ये Apple का स्ट्रेटेजी है ताकि लोग मजबूर हो जाए न्यू iPhone लेने के लिए। इस स्टेटमेंट के बाद यूजर्स का कहना था कि ना तो उन्हें इस रिगार्डिंग इन्फॉर्म किया गया, ना ही कोई ऐसा ऑप्शन है कि इस फीचर्स को बंद किया जा सके। और फिर अब होना क्या था, एक के बाद एक 100 मिलियन लॉसूट फाइल किया गया इस रिगार्डिंग। 1000 सब्सक्राइब पूरे होते इसका फुल और डिटेल वीडियो आने वाला है, तो जाके फटाफट सब्सक्राइब करो।